नमस्कार, आप सभी का पुनः स्वागत है हमारे इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म competition community में। और संग्राम सीरीज के तहत जितने भी विद्यार्थी यहां पर बने हुए हैं, आप सभी के लिए आज एक बार फिर से लेकर आ चुके हैं geography का लेक्चर नंबर यह फोर। इसके पहले तीन लेक्चर ऑलरेडी हमने यहां पर बनाए हुए हैं। यदि अभी तक आपने उन लेक्चर्स को, उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप जरूर देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वनस्पतियों से संबंधित, ऊर्जा से संबंधित और साथ ही साथ तटीय मैदानों से संबंधित उस वीडियोस को आप एक बार जाके हमारे इस यूट्यूब चैनल पर देख लें। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आज का जो टॉपिक है ये बहुत ही ज्यादा पेचीदा तो नहीं कहूंगा, लेकिन एक कंसेप्चुअल टॉपिक है और इसको समझ गए ना तो इसके जो आसपास के इर्द गिर्द के जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत आसानी से आपके बनने वाले हैं। और डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से बहुत कम चांसेस है जो आता है। मैं क्वेश्चन को भले डायरेक्टली यहां पर लिख दिया हूं। प्रश्न यह है, जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन है? What are the factors affecting the climate. देखिए बेसिक सी चीज यहां पर है, उसको मैं पहले कीवर्ड्स को मैं लिख लूं। एक तो मैं कह रहा हूं क्लाइमेट की मैं बात करता हूं, मतलब जलवायु की मैं बात करता हूं, और दूसरी ओर मैं चाहूं तो मैं वेदर यानी कि मौसम की भी बात कर सकता हूं। मतलब ये मौसम भी होगा और साथ ही साथ जलवायु भी होगा। दोनों के ही जो कारक होंगे जो उनको प्रभावित करेंगे वो लगभग आपको समान ही देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इनके तत्वों के भी हम चर्चा यहां पर करेंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर मौसम और जलवायु के यानी कि आपके क्लाइमेट और वेदर के अंतर्गत जो तत्व होते हैं और जो इनके कारक होते हैं, क्या वो सेम होते हैं या फिर वो अलग होते हैं, ठीक है ना। तो तत्व और कारक दोनों ही अलग मिलेंगे दोस्तों, तो इसको आप लोग कंफ्यूज ना होना। उदाहरण के तौर पे जैसे यहां पर आइए देखते हैं, एक हम पार्टीशन कर लेते हैं और इसमें सबसे पहले हम यहां पर देखने वाले हैं, पहले हम क्या देख लेते हैं, पहले हम तत्व देख लेते हैं, है ना, यानी कि एलिमेंट्स। फिर हम देखेंगे कारक यानी कि फैक्टर। क्वेश्चन भले फैक्टर का है लेकिन ये समझना आवश्यक है आप दोनों को। और यहां से नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस है ये एलिमेंट्स, एलिमेंट्स, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपके रेडी हो जाएंगे, ना सिर्फ जलवायु के बल्कि मौसम के भी। मतलब ओवरऑल मैं यूं कहूं कि इसको जिसने पढ़ लिया उसके लिए जलवायु और मौसम या यूं कहें क्लाइमेट जो चैप्टर है ये काफी आसान होने वाला है। ये चीजें अगर माइंड में घुस गई तो बाकी अन्य चीजें आपकी वैसे ही घुस जानी है, वैसे ही आपकी वहां पे वो तैयार हो जाएगी। उसके लिए आपको ज्यादा दिक्कत या मशक्कत की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आइए तत्वों की हम चर्चा करते हैं, एलिमेंट्स। देखो सिंपल सी बात है, तत्व और आपके जो कारक होते हैं वो क्या क्या होते हैं, पहले मैं इसको समझा दूं इन शॉर्ट, उसके बाद हम लोग यहां पे चलेंगे, है ना। यानी कि तत्व क्या होता है और कारक क्या होता है। भैया आपको जो है मान लेते हैं कोई डिश बनानी है, कोई आपको प्रिपरेशन करनी है, जैसे उदाहरण के तौर पे आपको बनाना है बड़ा, हम छत्तीसगढ़ी में बड़ा बोलते थे, सुहारी बोलते हैं, पूड़ी जो होता है, बड़ा सुहारी आपने बनानी है। चलो सुहारी बनानी, पूड़ी आपने बनानी है। एलिमेंट्स क्या चाहिए? एक एलिमेंट चाहिए आपको गेहूं का आटा चाहिए, बिना उसके संभव नहीं है। नमक चाहिए, उसमें आप नमक डालेंगे, और थोड़ा सा तेल जो उसमें अपन यूज करने वाले हैं। बिना इनके आप पूड़ी की कल्पना नहीं कर सकते, या यूं कहूं इनमें से देखो एक चीज ना हो तो पूड़ी नहीं बनेगा। बोले सर बिना नमक के बना सकते हैं? बोला ठीक है, तो नमक की जगह कुछ और डाल लीजिए, आप शक्कर डाल लीजिए, जो डालने डालिए, खाएंगे तो नहीं। नमक शक्कर जो भी व्हाटएवर, आटा है, नमक है और तेल है, ये चीजें आपको चाहिए। ये एलिमेंट्स हैं। कारक क्या, जो कारक है जो उसको प्रभावित करेंगे। हां, अब हम कह सकते हैं यदि गेहूं का जो वो आटा है, आपको पता चल गया कि आपने आटा लिया है, वो आटा यदि किसी दूसरे आइटम का हो, किसी दूसरे अनाज का हो, तो पूड़ी हो सकता है ज्यादा क्रिस्पी बने, पूड़ी हो सकता है थोड़ा सा आपका टेस्टी बने, या हो सकता है आपका सॉफ्ट बने। अगर आपने जो है वो लाइक नमक की मात्रा आपने ज्यादा कर दी तो हो सकता है पूड़ी खिलाने लायक ना रहे, हो सकता है ऐसा ओकेशन है तब आपने उसको बनाया है। तो ये सब वो फैक्टर्स हैं, वो कारक हैं जो उसका जो बनने वाला है उसको प्रभावित करेंगे। बात यहां तक समझ आ गई। अब हम चलते हैं कि सर तत्व तो हमने देख लिया, कारक क्या होता है ये भी हमने देखा, आप तो सीधा जलवायु और मौसम के जो एलिमेंट्स हैं, है ना, उस पे चर्चा करिए। तो सबसे पहला जो तत्व होता है किसी भी जलवायु का, किसी भी आ, मौसम का, वो पहला जो एलिमेंट, जो पहला तत्व होता है बेटा, वो होता है तापमान या टेम्परेचर। क्या हो जाएगा आपका? तापमान, टेम्परेचर। मतलब यदि कहीं पर ज्यादा गर्मी है तो आप कहेंगे भैया तापमान गर्म है। जैसे गर्मी का दिन होता है, अभी गर्मी का दिन है तो बोले यार बयालीस पैंतालीस छियालीस डिग्री, बता रहे ना जलवायु वहां पर वैसी है इसलिए तापमान ज्यादा है। अभी भी आप जाके देखें, अभी एट कंडीशन यानी कि आज के समय में सरचू जो कि आपका लद्दाख में, वहां पे आपको माइनस में मिलेगा। तो भाई वहां पर माइनस में है तापमान, यहां पर बयालीस पैंतालीस है, इसका मतलब क्या हो रहा है? आप बताना चाह रहे हैं कि ये गर्म जगह है, वो ठंडा जगह है, ये दोनों जगह की जलवायु को दिखाना चाहता है। क्या? तापमान। दूसरा हो जाएगा, यहां से आपको मिलेगा वो है वर्षण, मतलब इसी को हम कहते हैं प्रेसिपिटेशन। याद रखना ह्यूमिडिटी अलग है, प्रेसिपिटेशन यानी कि आपका वर्षण, जो वर्षा हो जाता है उसे हम जानते हैं, ठीक है ना, प्रेसिपिटेशन। ठीक, उसके बाद आता है आर्द्रता। आर्द्रता ये अलग चीज है बेटा, जरूरी नहीं कि बारिश हो तो आर्द्र मिलेगा आपको, बिना बारिश के भी आर्द्रता हो सकती है, ह्यूमिडिटी। बोले सर क्या बात करते हो, कैसे? दोस्तों आप समुद्री क्षेत्र में जाएं, कोस्टल रीजन में जाएं, वहां पर बारिश भले ना हो, ठीक है, बारिश होगा वो अलग बात है, होगा, हम उसकी चर्चा नहीं करते। हम तो ये कहते हैं यदि कुछ समय या कुछ महीने बारिश नहीं भी हो रही है तो भी आर्द्रता, ह्यूमिडिटी प्रॉपर वहां पर बनी रहेगी। बोले सर कारण? रीजन इज दैट कि वहां पर समुद्री क्षेत्र में पानी की मात्रा है, सी जो वेव्स जो आ रही हैं, लहरें आ रही हैं, उनकी मात्रा अधिक है, इसलिए वहां पे आर्द्रता प्रॉपर बनी रहेगी, ह्यूमिडिटी आपकी प्रॉपर वहां पर देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए इसके बाद जो हम चलते हैं, ये तो आपके तीन हो चुके, आर्द्रता है, वर्षण है, तापमान है। इसी से मिलता जुलता एक और जो है जिसकी हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं वो है बादलों का बनना, क्लाउडनेस या फिर जो क्लाउड फॉर्मेशन होता है। तो जो बादल जो आपके बन रहे हैं, आप बोलोगे सर यार ये बादल तो सर ये भी तो वर्षा से संबंधित हो गया सर, जबरदस्ती का अपन पॉइंट नहीं। ठीक है, कुछ ऐसे बादल होंगे जो वर्षा से संबंधित होंगे या बादल जो हैं वो वर्षा से रिलेटेड हैं, यानी कि बादलों से वर्षा होगी, लेकिन कुछ ऐसे भी बादल हैं जिनका वर्षा से कोई लेना देना नहीं है। बादल का फॉर्मेशन होगा, आपने कई बार देखा होगा क्लाउड्स बनते हैं, ठंड के दिनों में भी क्लाउड्स बनते हैं, बारिश नहीं होती। समटाइम आपने देखा है बारिश होने के बाद भी कई बार व्हाइट व्हाइट आपके आ, कपास जैसे बादल बनते हैं, जिसको हम कपासी बादल भी कहते हैं। तो बादलों का बनना जो है वर्षा का कारण हो सकता है, लेकिन प्रत्येक बादल जो है वर्षा का कारण नहीं होगा, ना ही वो कारण होगा आर्द्रता का। तो बादलों का बनना, क्लाउडनेस भी एक अपना एक तत्व है, एक आपका एलिमेंट्स है। इसके अलावा हम यहां पर चलते हैं दाब, यानी कि आपका प्रेशर क्या हो जाएगा, प्रेशर। और एक हो जाएगा पवनों की दिशा या गति, विंड का डायरेक्शन, पवनों की दिशा या गति ले लीजिए, मतलब एक ही हो जाएगा, क्योंकि अगर जिस दिशा में आपकी चलेंगी तो वहां पर गति भी आप यहां पर मेजर करेंगे, यानी कि विंड का जो है वो डायरेक्शन। तो कितना हो गया, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। यही छह आपके मुख्य एलिमेंट है, प्रमुख तत्व हैं जो किसी क्षेत्र के या किसी एरिया के जलवायु और मौसम से संबंधित हैं, प्रभावित करते नहीं बोल रहा हूं मैं, वो उसमें निहित हैं। तत्व जो होते हैं वो उसमें वेस्टेड होते हैं, उसमें शामिल होते हैं। तो ये आपके छह क्या हो गए, जलवायु के या मौसम के तत्व हो गए। क्या क्या देखा, तापमान, टेम्परेचर, वर्षण, प्रेसिपिटेशन, आर्द्रता, ह्यूमिडिटी, बादल, दाब, पवनों की दिशा, प्रेशर एंड विंड। अच्छा, पवन से एक चीज और याद रखिएगा, यहां पर आप लोगों को समझना, पवन ये अलग चीज होता है और वायु ये अलग चीज होती है। पवन बोले तो इसको हम कहते हैं विंड, वायु इसको हम कहते हैं एयर। बोले सर क्या बात करते हो, हमने तो अभी तक दोनों को एक ही पढ़ा है। बोले एक ही नहीं होता बेटा, पवन अलग चीज होता है और आपका वायु जो होता है या जिसको हम हवा भी कह देते हैं इन शॉर्ट, ये दोनों अलग चीजें होती है। दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या क्या डिफरेंस है आइए इसकी मैं चर्चा कर लेता हूं। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल पहले हम देखते हैं यहां पर, है ना, पवनें होती हैं, इनमें खुद की ताकत होती है, सेल्फ प्रोपल्शन। ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाती है और कब जाती है, जहां पर प्रेशर हाई होगा वहां से ये गमन करेंगी, जहां पर प्रेशर लो होगा। ये यूनिवर्सल रूल है, आप इसको याद रखिएगा।
क्या बोल रहा हूं मैं, शब्दों में लिख लेना। पवनों का जो मोमेंट है, flow of the wind always from high pressure to low pressure. पवनों का जो मोमेंट होगा, जो उनकी गति, जो उनकी दिशा होगी, हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर होगी। ये एकदम तय है, अनटिल एंड अनलेस उस पर कोई आप बाह्य बल आरोपित ना करें। यदि आप उस पर कोई बाह्य फोर्स आरोपित करते हैं, बाह्य बल आरोपित करेंगे, तभी एक कंडीशन हो सकता है, तभी एक स्थिति हो सकती है जब ये रिवर्स होगा। जैसे उदाहरण के तौर पे आप मान के चले, आप अपने गाड़ी के टायर्स में जो हवा डलाते हैं, तो जो हवा जो डला रहते हैं, तो गाड़ियों के जो टायर्स होते हैं, अंदर जब हवा डल रही होती है, किसी मशीन से हवा डल रही होती है, आपकी गाड़ी का जो टायर का प्रेशर होता है वो उच्च होता है, हाई होता है। वहीं जो एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर होता है, वातावरण का, वायुमंडल का जो बाहर का जो दबाव होता है, वो थोड़ा आपका कम होता है। जैसे ही कुछ पॉइंट उनको मिलता है या आप हाथ से उसको प्रेस करते हैं, तो हवा गाड़ी के टायर से निकलकर उस वातावरण में आती है, ना कि छेद करने पे उस वातावरण की हवा आपके गाड़ी के टायर में जाती है। तो सिंपल सी बात है, गाड़ी के टायर का प्रेशर जो है वो अधिक है, इसीलिए वो जो है वातावरण में आ पाता है। सेम जब आप बलून फुलाते हैं, बचपन में कभी फुलाया होगा, किसी के बर्थडे में आपने फुलाया होगा, नहीं फुलाया तो आज जाके फुला के देखना। जब आप मुंह से हवा भरते हैं तो बलून में जो प्रेशर होता है, हवा होती है, उसका प्रेशर जो होता है वो ज्यादा होता है। जैसे आप उसको, आप जब गांठ पाड़ रहे होते हैं, जब उसको टाई कर रहे होते हैं, बांध रहे होते हैं, अचानक हाथ से छुट जाता है, तो आप देखिएगा हवा निकलती है और तेज गति से जो बलून है वो बाहर चला जाता है, क्योंकि हवा बलून में जो है वो अधिक प्रेशराइज है और जो आपका वातावरण का जो प्रेशर है वो आपका कम होता है। तो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर मूवमेंट होता है। ऐसे में क्या होता, अगर लो प्रेशर से हाई प्रेशर में जाता तो आपका बलून उड़ता चला जाता, राइट, वो ऐसे आकाश में चला जाता, आपको समझ नहीं आता। तो हमेशा याद रखना हाई प्रेशर से, जब तक मैंने कहा कि कोई बाह्य बल, कोई एक्सटर्नल फोर्स आरोपित ना किया जाए, साधारण कंडीशन में हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर प्रवाहित होगा। वायु एक ऐसी मास या एक ऐसी संहति होती है जो स्थिर अवस्था में, मतलब इसको जब जैसे हम बोलते हैं कि एयर कूलर बोल देते हैं या बोलते हैं कि भाई एयर पास नहीं हो रहा है, हवा नहीं आ रही, तो जनरली होता यह है, जैसे पंखे हम चलाते हैं, कूलर जब हम चलाते हैं तो उसको फोर्सफुली होता है वो, मतलब हम उसको मोमेंटम देते हैं, हम उसको घुमाते हैं, उसके बाद ही चलता है, अदरवाइज वो अपने से नहीं चलता। तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें कि ऐसा होता है, जो खुद में जिसमें शक्ति होती, खुद की क्षमता, उसे हम कहते हैं पवन, और जिसकी जो क्षमता आ, हम खुद तय नहीं करते, लाइक वो किसी फोर्सफुली या किसी मटेरियल के द्वारा जब उसको किया जाता है, फोर्सफुली किया जाता है, तब हम उसे कह देते हैं वायु। ये चीज आप याद जरूर रखें। चलिए फैक्टर्स में चलते हैं, कारकों पे हम चलते हैं। तो कारक में बेटा सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण जो कारक है वो यहां पर आपको देखने को मिलेगा। नंबर वन की यहां पर हम बात कर लेते हैं, वो होता है अक्षांश।
किसी क्षेत्र की जलवायु को अक्षांश लैटिट्यूड कैसे प्रभावित करेगा? सर कैसे करेगा? अच्छा पहले पूरा लिख लेते हैं, उसके बाद हम देख लेंगे विस्तार वन बाई वन। दूसरा जो कारक हो जाएगा वो लैटिट्यूड ना, ये फैक्टर है जो उसको प्रभावित करेगा, लैटिट्यूड। दूसरा हो जाएगा समुद्र से दूरी, डिस्टेंस फ्रॉम सी, ऊंचाई नहीं बोल रहा है, दूरी की बात कर रहा है, समुद्र से दूरी, डिस्टेंस फ्रॉम सी, ये समुद्र से दूरी की बात कर रहे हैं, ऊंचाई की बात नहीं कर रहा है, याद रखना, किसकी बात कर रहा है ये, दूरी की बात कर रहा है, ठीक। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट नंबर थ्री, समुद्र तल से ऊंचाई, ये सिंपल आप ऊंचाई लिख लीजिए इसको, ऊंचाई, तुंगता भी कहते हैं बेटा, याद रखना, समटाइम ऐसा, खैर वो तो Mains में नहीं आएगा, Mains में आपको लिखना है, लेकिन अगर ऐसा कुछ बने तो आपको याद रखिएगा इसके बारे में जरूर। तुंगता बोले तो एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड ऊंचाई। चौथा नंबर फोर, ऊंचाई के बाद हम यहां पर देखने वाले हैं नेक्स्ट आपका जो फैक्टर जो होगा, एक अक्षांश हो गया जिसको हम अभी बताएंगे, एक्सप्लेन करेंगे, यानी कि इस प्रकार से जहां पर जितना जब अक्षांश में ऊपर जाएंगे या इधर नीचे जाएंगे तो उससे क्या परिवर्तन होता है समुद्र से, यानी कि जैसे आप समुद्री क्षेत्र देखेंगे तो समुद्र से जैसे जैसे आप अंदर जाएंगे, दूर चले जाएंगे तो कौ, कौन सा प्रभाव होता है, एक प्रभाव की भी हम चर्चा यहां पर करने वाले हैं। ऊंचाई हाइट के आधार पर कैसे होगा, इसके अलावा महासागरीय, महासागरीय जल धाराएं, जल धाराएं ओशन करंट होते हैं, ये भी प्रभावित करते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहां पे हम चलते हैं उच्चावच, रिलीफ कहा जाता है इसे, ओशन करंट ना, याद रखना ओशन करंट, ठीक है, उच्चावच यानी कि रिलीफ जो होता है ये आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा हम यहां पर और देख सकते हैं अन्य जैसे जो कारक हो सकते हैं, लाइक अगर हम बात करते हैं तो ये सेम आपका पवनों की दिशा या फिर पवनों का वितरण किस प्रकार से है, वहां पे दिशा कैसी है एंड ऑल, ये सारी चीजें जो हैं वो किसी क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करती हैं, इसीलिए ये कारक हैं। आप समझना, प्रभावित करने वाले कारकों का क्वेश्चन यहां पर पूछा गया है। अब ये तो बेसिक बड़े क्वेश्चन की हमने यहां पर बात कर ली, यदि बड़ा प्रश्न आता है तो आपको सीधा सीधा कुछ नहीं करना है, ये जो चीजें आपने यहां पर देखी हैं वही चीजें यहां पर एज इट इज आपने यहां पर लिख देनी है, ठीक है। सवाल ये है कि सर वो तो चलो ठीक है मैं यहां पर बता भी दूंगा, अक्षांश, समुद्र से दूरी एंड ऑल, ये सब कैसे वन बाय वन अभी अपन डिस्कस करेंगे। सवाल ये है कि अंदर के क्वेश्चंस कैसे आपको पूछे जाते हैं। अब जैसे पहला हम ले लेते हैं अक्षांश की हम यहां पर बात करते हैं, मैं स्लाइड चेंज कर रहा हूं, अक्षांश लैटिट्यूड की हम यहां पर बात करते हैं। अक्षांश एकदम सिंपल सी बात है भाई, हमने यहां पर क्या बना लिया, हमने यहां पर ये बना लिया, ये ऐसा। फिर यहां पे हम चर्चा कर लेते हैं, ये देखिए ये भूमध्य रेखा है, ये कर्क रेखा, ये मकर रेखा, ठीक है, और इसे ऊपर चलता चला जाएगा। यदि आप धीरे धीरे ऊपर जाते हैं यहां से, ये जीरो डिग्री है ना, चाहे आप इधर से ऊपर जाएं या नीचे जाएं, मतलब हम इक्वेटर से कहां जा रहे हैं, दूर जा रहे हैं। अच्छा, इसी को हम बोलते हैं लो लैटिट्यूड, यानी कि निम्न अक्षांश। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इन्हें कहते हैं उच्च अक्षांश, इन्हें बोलते हैं उच्च। बोले सर उच्च क्यों? क्योंकि ये 90 डिग्री पर है। ये कितने पे है? ये 90 डिग्री पर है। ये कितने पे है? ये जीरो पे है। तो भैया जीरो छोटा होगा, 90 बड़ा होगा, ठीक है। तो जो जीरो है वो निम्न अक्षांश, और जो 90 पर है वो उच्च अक्षांश, और जो बीच में है उसे हम कहते हैं मध्य अक्षांश, यानी कि मिड लैटिट्यूड। ये सब क्या हो जाएंगे तुम्हारे? ये मध्य अक्षांश होंगे, ये सब मध्य है। तो जैसे जैसे आप निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश की ओर जाएंगे, इसको लिखना है अपने शब्दों में, निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश मतलब from low latitude to high latitude, वैसे वैसे तापमान में आपको कमी देखने को मिलेगी, ठीक है। When we move away from mid या low latitude to high latitude there is a decrease in temperature, तापमान में कमी मिलेगा। यही कारण है कि भाई उत्तरी जो क्षेत्र जो रहते हैं या उत्तरी ध्रुव है, दक्षिणी ध्रुव है, यहां पर आपको ज्यादा ठंडी है, जबकि भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में ज्यादा गर्मी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इसी प्रश्नों को चलिए पहले एक काम करते हैं, एक्सप्लेनेशन करते हैं, देन हम यहाँ पे प्रश्न जो अभी तक आए थे उसको हम इसके वैल्यू एडिशन के तौर पे देखेंगे। दूसरा जो हमने देख रखा था वो क्या था बेटा? सेकंड जो था, पहला हमने क्या देखा? पहला हमने देखा अक्षांश देखा। दूसरा है समुद्र से दूर, डिस्टेंस फ्रॉम सी। तो यार जैसे जैसे आप समुद्र से दूर चले जाएंगे, जैसे एक क्षेत्र ये है बॉम्बे है और एक हमारा छत्तीसगढ़ यहां पर ले लीजिए, राइट। यहां पर अगर मैं देखूं तो गर्मी के दिनों में तापमान हो सकता है 40 डिग्री सेल्सियस रहे टेम्परेचर, है ना, और न्यूनतम तापमान ठंड के दिनों में यहां पर हो सकता है 25 डिग्री सेल्सियस रहे। मतलब डिफरेंस जो है लगभग 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। मतलब ये कम ज्यादा भी हो सकता है, 40 है तो 42 एंड ऑल, 25 है तो 22 22 के आसपास, मतलब हल्का फुल्का 3-4 के आसपास रहेगा। छत्तीसगढ़ में आप आपके देखिएगा मैक्सिमम जो तापमान कई बार 48 डिग्री सेल्सियस चला जाता है, वहीं ठंड के दिनों में यहां पर कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे 5 से 10 डिग्री सेल्सियस जाता है। दिल्ली में जाओगे तो 2 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है, ये मिनिमम है, ये न्यूनतम, और मैक्सिमम यहां पर भी आपको 47-48 डिग्री सेल्सियस देखने को मिलेगा। मतलब 40 डिग्री सेल्सियस का सीधा सीधा क्या तापांतर, टेम्परेचर डिफरेंस, तापांतर। यहां पर वो भी वर्क नहीं करेगा कि भूमध्य रेखा से आपने दूर गए तो आपका ताप नहीं, ठीक है, ठंड के दिनों में कम होगा, किंतु ग्रीष्म ऋतु में वो तापमान वैसे ही बढ़ेगा। टेम्परेचर डिफरेंस बहुत ज्यादा दिख रहा है मेरे दोस्त, तापमान की बात नहीं हो रहा है, टेम्परेचर डिफरेंस, तापांतर की बात हो रही है। तो जैसे जैसे आप समुद्र तल से दूर जाते जाएंगे टेम्परेचर डिफरेंस बढ़ेगा, समुद्र तटीय क्षेत्रों में टेम्परेचर डिफरेंस आपका कम होगा या नॉर्मल रहेगा, साधारण। इसी प्रभाव को हम जानते हैं समकारी प्रभाव। तो प्रश्न यह भी आ सकता है what are the moderating influence, तो आपको बताना है कि समकारी प्रभाव में तापांतर कम होता है और इसे हम कहते हैं एक्सट्रीम इफेक्ट, यानी कि विषमकारी प्रभाव। एक्सट्रीम विषमकारी यानी कि गर्मी में बहुत गर्मी और ठंडी में बहुत ठंड, इसे हम कहते हैं विषमकारी प्रभाव। ठीक है, आइए इसके बाद हम चलते हैं और क्या हो सकता है। तीसरा जो है जिसकी हमने यहां पर चर्चा करी थी, नंबर थ्री जो है हाइट, तुंगता। तीसरा तुंगता, ऊंचाई की यहां पर हम बात करते हैं। ऊंचाई कैसे वर्क करता है जी, आइए जरा देखते हैं। तो जैसे जैसे आप ऊंचाई वाले क्षेत्रों में जाएंगे, अल्टीट्यूड वाले रीजन में जाएंगे, वैसे वैसे तापमान आपका कम होता चला जाता है। मतलब प्रत्येक वन किलोमीटर पर, for one kilometre, each one kilometre there is a decrease of 6.5 degree Celsius, यानी कि हर एक किलोमीटर ऊंचाई पे आपको 6.5 डिग्री सेल्सियस तापमान में कमी देखने को मिलती है। So this is directly decrease in temperature. ठीक है, यहां तक क्लियर। इसके बाद चौथा जो है, नंबर फोर जो है वो है महासागरीय जलधाराएं, यानी कि आपका जितने भी आपके ओशन करेंट्स होते हैं, नंबर फोर जो है महासागरीय जलधाराएं। अगर जलधारा गर्म है, जलधारा यदि गर्म है तो वह क्षेत्र भी गर्म होगा, जलधारा ठंडी है तो वह क्षेत्र भी थोड़ा सा ठंड जरूर रहेगा, यानी कि उन चीजों का अनुभव जरूर करेगा। जैसे हम मानसून की जब हम बात करते हैं, ये कहीं ना कहीं पेरू से निकलने वाली एक जलधारा का ही एक विस्तार है, एक रूप है। और यदि वो जलधारा नहीं आती, इस क्षेत्र में ट्रेवल नहीं करती, कोरियोलिस नियम के हिसाब से ये जिस प्रकार से चलती हुई भूमध्य रेखा को पार करने के बाद अपने दाहिने ओर मुड़ती है, यदि ऐसा ना होता तो मानसून भी india में ना आता, राइट। तो इस प्रकार से जलधारा का होना उस क्षेत्र की जलवायु के लिए भी महत्वपूर्ण है, राइट। इसके बाद हम चलते हैं नंबर पांच। तो नंबर पांच जो आपको यहां पर देखने को मिलेगा वो हो जाएगा उच्चावच, अर्थात टेरेन की यहां पर हम बात कर लेते हैं। और उच्चावच से संबंधित होता है कि पहाड़ों पर्वतों की स्थिति किस प्रकार की है। यदि मैं बात करूं मेरे दोस्तों, ध्यान से समझना, ये एक इस प्रकार का आपका जो पर्वत है या एक प्रकार का पठार, इस प्रकार की संरचना है। और यदि पवनें जो यहां पर चल रही हैं, है ना, ये वर्षा वाली पवनें हैं, इनके पास क्या है, वर्षा है, या यूं कहें इनके पास नमी है, तो डेफिनेटली इन क्षेत्रों में क्या करेंगे, ये बारिश करेंगी। किंतु ये वाला जो क्षेत्र है सूखा रह जाएगा, भले इधर आगे जाके बारिश करें, बट ये जो जस्ट किनारे वाला क्षेत्र सूखा रह जाएगा। और यह जो सूखा क्षेत्र है इसी को ही हम कहते हैं वृष्टि छाया।
क्या बोलते हैं इसको? वृष्टि छाया। बोले तो सर लीवर्ड साइड, लीवर्ड या rain shadow zone, rain shadow zone कहा जाता है। ठीक है, मतलब यह होता है अगर ये उस रास्ते में ना हो, किसी भी क्षेत्र की जलवायु के संदर्भ में हम यहां पर बात कर रहे हैं, किसी भी क्षेत्र के क्लाइमेट के संदर्भ में बात कर रहे हैं, और यदि उनके रास्ते में ये ना आए, मतलब ये पर्वत ना आए, तो वहां के जलवायु को प्रभावित नहीं करेगा। मतलब मैं ये बोल रहा हूं कि भाई सब चीज हमारे पास कंडीशन जो है वो ओके है। मतलब हमने अक्षांश से दूरी की भी हमने बात कर ली, हमने जो समुद्र से दूरी की भी हमने बात कर ली, हमने जो है ऊंचाई की भी हमने बात कर ली है ना, एल्टीट्यूड की। लेकिन एल्टीट्यूड कहां पर ये डिपेंड करता है, कहां का एल्टीट्यूड कैसा है, कहां पर की ऊंचाई कैसी है, ये बात डिपेंड करती है। मतलब वही पहाड़, जैसे हमने पश्चिमी घाट की हमने बात करी, पश्चिमी घाट वहां पर ना होकर के कहीं और पर होता, वहां पर ना होकर के कहीं और पर होता, तो हो सकता है वैसा क्लाइमेटिक कंडीशन ना होता। या यूं कहूं कि जो जलधाराएं, सॉरी, जो आपके पवने जो चल रही मानसूनी पवने, वो दक्षिण पश्चिम दिशा ना होकर के उसकी दिशा कुछ और होती, तो हो सकता है उस पहाड़ का कोई रेलेवेंस ना होता। आज जो क्षेत्र लीवर्ड साइड है, मतलब इधर से पवन चल रही इसलिए ये वाला वृष्टि छाया है, अगर पवन यहां से चलती तो ये वाला क्षेत्र वृष्टि छाया बन जाता। बात इतनी सी है। और जो छठा नंबर है, नंबर सिक्स जो था वो कौन सा था? नंबर सिक्स वो था आपकी विभिन्न प्रकार की पवनों एवं उनकी दिशा। नंबर सिक्स जो था विभिन्न प्रकार के जो पवन थे, जैसे कि हम बात कर लेते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस चलता है, बहुत सारी स्थानीय पवनें चलती हैं, ये क्या करती हैं, उस क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करती हैं। जैसे कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी कि जो हम बात कर लेते हैं पश्चिमी विक्षोभ, जनरली सामान्यतः ठंड के दिनों में चलती है, लेकिन कई बार ऐसा फील किया गया है, ऐसा देखा गया है, महसूस किया गया है कि वो लंबे समय तक भी चलती हैं, यानी कि ग्रीष्म ऋतु में भी चलती हैं। और इन क्षेत्रों में होने वाले, विशेष रूप से भारत के पश्चिमी क्षेत्रों में, उत्तरी क्षेत्रों में होने वाली बारिश को, वर्षा को क्या करती हैं, सॉरी क्लाइमेट को क्या करती है, प्रभावित करती हैं। और समटाइम्स वहां पर बारिश हो जाता है जो हमारे लिए थोड़ा सा हेल्पफुल भी रहता है और हमारे लिए थोड़ा सा डेंजरस भी होता है। वहीं दूसरी ओर हम बात करते हैं स्थानीय पवनें जो रहती हैं, जैसे कि लू होती है, काल बैसाखी होती है, बारदोली छीला होती है, है ना, ये कुछ पवनें होती हैं जो विशेष रूप से प्री मानसून पवनें तो फायदेमंद होती हैं, किंतु जैसे लू जैसे पवनें होती हैं वो क्षेत्र को बहुत बुरी तरीके से प्रभावित करती हैं। लूज मोशन हो जाता है, जानवरों को भी कुछ दिक्कत हो जाती है, पेड़ पौधों तक को लू लग जाता है, तो ये हमारे लिए एक समस्या हो सकती है। ये स्थानीय पवनों यानी कि पवनों की दिशा और उनकी गति से संबंधित फैक्टर हो गया जो वहां की जलवायु को प्रभावित करता है। हमने इतने सारे पॉइंट्स यहां पर देखे हैं, इन पॉइंट्स पर डायरेक्ट क्वेश्चन क्या बनेगा उसकी चर्चा हमने यहां पर कर ली। ये डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, मतलब कैसे किसी क्षेत्र की जलवायु जो है वो प्रभावित कर सकता है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से पूछ सकता है। इसके अलावा क्वेश्चन यहां पर आ सकता है, इंडिविजुअली आपको यहां पर पूछेगा कि बताएं कैसे अक्षांश किसी क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करेगा, समुद्र से दूरी एंड ऑल, ये कैसे प्रभावित करेगा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन तक की हमने यहां पर बात करी। अब हम आते हैं सर इनडायरेक्ट कैसे पूछा जाएगा और साथ ही साथ क्या क्वेश्चन अभी तक जो बने हैं जो संभावित आ, मतलब थे या आए हैं और क्या-क्या चीजें यहाँ पे बन सकती जो हमको जानना आवश्यक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूंगा, जैसे क्वेश्चन आपको पूछा गया था, क्या प्रश्न ये था कि भाई बताएं ऊटी और शिमला, क्वेश्चन ये था कि ऊटी और शिमला, चलिए थोड़ा सा शिमला को ऊपर बना ले ताकि ये ज्यादा सही हो जाएगा, आपको समझ आएगा। शिमला और ऊटी ये दोनों, अब क्वेश्चन चलिए ठीक है, थोड़ा सा मैपिंग पे भी वर्क कर लेते हैं क्योंकि मैपिंग समझना आपके लिए आवश्यक है। ठीक है, सो यहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, यहां पर आपको मिलेगा शिमला, यहां पर क्या मिलेगा अपने को ऊटी। अब कुछ नहीं करना है, लोकेशन आपने पता है, अब बस जो फैक्ट्स जो आपने पढ़े हैं, जो कारक आपने पढ़े उसी का आंसर करना है। क्वेश्चन ये था ऊटी और शिमला दोनों ही एक ही ऊंचाई पर हैं। प्रश्न ध्यान से समझना, both are in same altitude, same altitude मतलब उन्हें पहले ही बोल दिया कि भैया तुमको ना ये ऑप्शन तो लेना ही नहीं है, ये ऊंचाई वाला कहां गया, ये रहा, ये लेना ही नहीं है, एक ही ऊंचाई पर है। और ऊंचाई और उच्चावच में कंफ्यूजन इसलिए नहीं होना है क्योंकि भाई समझना, ऊंचाई का मतलब हो रहा है कि वो वाला एक ऊंचाई पर है, ये वाला भी एक ऊंचाई पर है, लेकिन उच्चावच अलग हो सकते हैं। उच्चावच का मतलब हो रहा है कि वो पोजीशन कहां पर है, लोकेशन कहां पर है, ये मैटर करता है, ठीक है ना। इसलिए उच्चावच की कहानी अलग होगी, ऊंचाई की कहानी अलग होगी। दोनों सेम हाइट पर हैं, दोनों सेम एज के हैं, लेकिन दोनों के जेंडर्स अलग हो सकते हैं, दोनों के सिटीज अलग हो सकते हैं, स्टेट अलग हो सकते हैं। वैसे ही दोनों ऊंचाई समान है लेकिन दोनों का लोकेशन अलग हो सकता है और है लोकेशन अलग, इसलिए उच्चावच और ऊंचाई, रिलीफ और एल्टीट्यूड दोनों डिफरेंट होंगे, ठीक। सो समान ऊंचाई पर होने के बावजूद शिमला जो है वो ठंड के दिनों में अधिक ठंड, गर्मी के दिनों में अधिक गर्म क्यों है? क्वेश्चन यही आया था कि भाई दोनों ऊंचाई भी समान है, सब चीज ओके है, लेकिन ये ठंड के दिनों में अधिक ठंड है और गर्मी के दिनों में अधिक गर्म क्यों है? अब आप समझते हैं, पहले रीजन पर हम चलते हैं, वो है आपका अक्षांश, लैटिट्यूड। लैटिट्यूड से क्या समझ आएगा सर? कुछ समझ नहीं आएगा, क्योंकि लैटिट्यूड के वाइज अगर मैं देखूं तो ऊटी को ज्यादा गर्म होना था और शिमला को अधिक गर्म होना था, लेकिन ये भी काम नहीं करेगा। काम क्या करेगा? तो काम जो करने वाली है वो है समुद्र से दूरी। बेटा याद रखना, हमने यहां पर लिखा है ना, ये आप देखिएगा एक कहीं पर होगा, ये रहा नंबर टू, समुद्र से दूरी। आप देखिएगा यहां पर समकारी प्रभाव मिलेगा जबकि यहां पर विषम। यही चीज जो अभी एक्सप्लेन करा था हमने, उसी को आपने डायरेक्टली वहां पर डाल देना है। बताना है कि चूंकि ऊटी का जो डिस्टेंस है वो समुद्र से क्या है, पास है, जबकि शिमला की जो दूरी है समुद्र से कैसी है, दूर है। तो पहला रीजन बताना था कि समुद्र से दूरी, और दूसरा चूंकि चार नंबर का था ये जो भी था दो व्हाटएवर, दूसरा कारण यह बताना था कि भाई ठंड के दिनों में क्या होता है। देखो पहला तो एकदम सिंपल है, समुद्र से दूर है ये, ऊटी जो है पास है और शिमला दूर है, इसलिए ठंड में अधिक ठंड वो रहेगा। रीजन आप देख लीजिए यहां पर, ये देखो ठंड में ज्यादा ठंड आपको दिख रही है, है ना, दो डिग्री सेल्सियस, गर्मी में ज्यादा गर्म दिख रहा है एज कंपेयर टू दिस, तो ये आपने बता देना है। दूसरा कारण यह बताना है कि शीत ऋतु में, ठंड के दिनों में यहां से चलती शीत लहरें, क्या कोल्ड विंड या कोल्ड ब्रिज, और ये पास है उनके शीतलहर के क्षेत्र में, है ना, यानी कि कोल्ड ब्रिज शीतलहर चलती है, इसलिए ठंड में इस सामान्य ठंड से और अधिक ठंड हो जाता है। यही आपने यहां पर बताना था। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि भाई बताएं कि बेंगलोर की तुलना में मैंगलोर में वर्षा अधिक होती है, ये उल्टा बोल लो कि मंगलौर की तुलना में बंगलौर में वर्षा कम होता है, बंगलौर में वर्षा कम है जबकि मंगलौर में वर्षा अधिक है, जबकि दोनों एक ही राज्य में आते हैं। तो फिर से कुछ नहीं करना बेटा, एक छोटा सा मैप बना लेना था, पूरा मैप बनाने की जरूरत नहीं थी। आपने बता देना था यह कर्नाटका वाला हिस्सा है, यहां पर जो है इस क्षेत्र को हमने क्या बोला है, बंगलोर बोला है। यहां पर जो है इस क्षेत्र को हमने क्या बोला है, मंगलोर बोला है। अब आप खुद देखो जी, यहां पर क्या दिख रहा है आप लोगों को नजर आ रहा है, ये है वेस्टर्न घाट, ये पूरा क्या है, पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट इस प्रकार से कुछ आपको मिलेगा और पश्चिमी घाट के इस हिस्से में, इधर हिस्से में आपको क्या मिल रहा है, मंगलौर मिल रहा है, और इधर हिस्से में आपको बंगलौर मिल रहा है। ये कारण आपने बता देना है, चूंकि वृष्टि छाया क्षेत्र में आता है बंगलौर, इसलिए यहां पर वर्षा कम है। और ये पवना, पवन विमुख, पवनाभिमुख है, यानी कि पवन के दिशा में इनका जो ढाल है वहीं पर ये आपका पड़ता है मंगलौर, इसीलिए यहां पर वर्षा ज्यादा होती है। Overall moral of the story यही है कि आपने मेन फैक्ट्स को याद रखने हैं, कंसेप्ट को याद रखने हैं, और इस कंसेप्ट के आधार पर बाकी चीजें आपकी यहां पर बनेंगी। क्वेश्चन आपको चाहे कुछ भी दिया जाए, समझ आ रहा है? तो ऐसे संभावित प्रश्न जो है और आपको पूछे जा सकते हैं। आप मेन कंसेप्ट को रेडी रखें, कंसेप्ट यदि रेडी है तो दुनिया जहां से कुछ भी क्वेश्चन पूछ दिया जाए आपसे ये जरूर बनेगा। ठीक, तो उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप संतुष्ट होंगे, आपको समझ आया होगा। आप किस और विषय पर, किस और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं जरूर कमेंट करें। हम मिलेंगे और किसी ऐसे वीडियो में छत्तीसगढ़ के geography, छत्तीसगढ़ के भूगोल के साथ। तब तक बने रहे हमारे संग। Thank you so much. जय हिंद।